हालो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने iq7 android mobile phone में आप जो है pin lock set कैसे कर सकते है अपने mobile phone पे ठीक है और यह pin lock set होने के बाद आपके mobile phone के setting कैसे काम करेती है आज के इस वीडियो में हम आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए यहां पर वीडियो को हम start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page आपको open करना है ठीक है setting page को open करें अपने phone में setting page में आपको ने नीचे आना है और यहां पर आपको option मिलेगा security का security पे select करना है इसके अगले page में आपको नीचे आना है यहां पर आपक से कमना, फोर डिजित आपको यूजड़ करने है, फोर डिजित से आप ज्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फोर डिजित से कम यूज़ करेंगे नथा तो आपका पिन लोड् सेट नहीं हो पाएगा, इस बात का ध्यान रखना है, तो आप यहां पर कोई भी 4 digit आप use कर लीजिए ठीक है तो मैं यहाँ पर randomly जो है 1236 डाल देता हूँ जो मर्ची आप डाल लीजिए इसके बाद आपको इसे next के बटन पर tap करना है इसके बाद आपको फिर से वही pin डाल देना है दुबार से जो आपने पहले डाला था ठीक है इसके बाद आपको इसे confirm के ब pin lock लगा हुआ दिखाई देगा ठीक है अब यह pin lock आपको वही enter करना है यहाँ पर जो आपने set किया था ठीक है और इसके बाद आपको नीचे right click का option से आपको tap करना है तो आपको phone unlock हो जाएगा तो इस setting ऐसे काम करेगे आपकी pin lock set होने बाद आपके phone में अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको setting page open करना है phone का setting page में आपको सबसे उपर यह search icon सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको search बार में type करना है screen lock type करेंगे तो आपको screen lock का यह नीचे option मिल जाएगा ध्यान रखेगा आपको screen lock के नीच जो setting security लिखा होगा ना यह वाला option सेलेक्ट करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में आपको लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में